दोस्तो अगर आपको भी CID शो देखना पसंद है और आप CID के इंस्पेक्टर नर्दया और इंस्पेक्टर अविजीत को देखना पसंद करते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CID के जाने माने और बहदूर अपसर इंस्पेक्टर पूर्वी के बारे में क्विश्ट है कि अगर आप चैनल पर नए आये हैं या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल एपियम पिक्सेल्स टीवी को सब्सक्राइब ने क्या है तो जल्दी से कर लीचे सब्सक्राइब और साथ में जो बेल आइकन यानि की जो गंती का बटन है नीचे उसे दबाके और फिलेट कर ले ताकि हमारे आने वाले सारे ने वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिलता रहे जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करते हैं तो दोस्तों CID का जो सीजन वान था वो कितना पपुलर था यह मुझे आपको बताने की जरुवत नहीं है आपको पता ही होगा दोस्तों CID के सीजन वान ने धमाल मचा दिया था 20-21 सालों तक इस शो ने दर्शकों का मनोरंजन किया और अभी भी करता आ रहा है CID के जितना भी पुरान एपिसोर से उसको आप सोनी पल और दंगल चानल और यूटूबर भी देख सकते हैं वहीं पर बात किजाएं दोस्तों CID के आने वाले सीजन के बारे में तो आने वाले सीजन में एक इपिसोर में इंस्पेक्टर पुर्वी के उपर होने वाला है बहुत ही खतरना खमला जी हाँ दोस्तों इंस्पेक्टर पूर्वी को चानबिन करने के लिए एक घर में भेजा जाता है जिस घर में एक साइको किलियर रहता है और इंस्पेक्टर पूर्वी जब अकली उस घर में चानबिन करने के लिए पहुंसते हैं वहाँ पर उनके उपर अचानक से हमला हो जा इंस्पेक्टर पूर्वी को बेखोश करके रसी से बांधिया जाता है उस घर के अंदर लेकिन इस प्रक्वी होश में आने के बाद कैसे भी करके अपने हाथ के रसीया कात लेते हैं और CID टीम को फोन करके अपनी हालत के बारे में बताते हैं तो CRD की टीम दोस्तों वहाँ पर पहुँचके इंस्पेक्टर पूरवी को बचा लेती है लेकिन वेट ये CRD है दोस्तों इसमें सब कुछ इतनी आसानी से हो जाए ऐसा तो नहीं हो सकता जब इंस्पेक्टर पूरवी को होश आ जाता है और जब वो CRD को फोन कर रही होती है तभी जो गुनेगार होता है यानि कि जो जो अजीव और गडिप सा दिखने वाला शक्स होता है वो इंस्पेक्टर पूरवी की बाते सून लता है तो वो भी दोस्तों तयार होके रहता है कि कब CRD की तीम आए और मैं उनकर वार करूँ तो दोस्तों काफी मज़ा आने वाला है ये एपिसोड काफी एक्साइटिंग भी होने वाला है तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोग इस एपिसोड के लिए जरूर एक्साइटेड होंगे अगर हाँ तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताईए मैं मिलता हूँ आप सबसे नेक्स बीडियो में